Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फर्स्ट फ्लाइट बुक से A tiger in the zoo poem पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये पोएम एक टाइगर के पिटीफुल कंडीशन के बारे में बता रहा होता है कि किस तरीके से एक टाइगर को जू में बंद कर लिया गया होता है और वो टाइगर कितना असहज महसूस करता है। केज के अंदर टाइगर की बहुत बुरी कंडीशन रहती है। वह टाइगर जो कि खुले क्षेत्र में घुमा करता है, खुले जंगलों में घुमा करता है, उसको एक लिमिटेड स्पेस के अंदर कैद कर लिया गया है, जो कि केज के रूप में है। उस पिंजड़े में, उस केज में वो थोड़े थोड़े स्टेप चलता है। उसके बॉडी पे जो स्ट्रिप्स बने हुए हैं, जो लाइंस बने हुए हैं, वो आसानी से देखे जा सकते हैं। उसके जो पंजे हैं वो वेलवेट जैसे सॉफ्ट हैं। चलने के दौरान कोई भी आवाज नहीं निकलता है। अगर देखा जाए तो जो टाइगर रहता है वो बहुत साइलेंट रहता है, लेकिन उसके साइलेंट के पीछे का कारण जो रहता है वो उसका गुस्सा रहता है। वो गुस्से की वजह से बहुत ज्यादा शांत रहता है। जो इस पोएम के पोएट हैं वो सजेस्ट करते हैं कि ये जो केज है, पिंजड़ा, वो उस टाइगर के लिए प्रॉपर प्लेस नहीं है। वो कहते हैं कि उसका वो नेचुरल हैबिटेट नहीं है। उनके कहने का मतलब ये है कि एक टाइगर पिंजड़े में बंद है तो वो एक विक्टिम है और उसके जिम्मेदार हम मानव हैं, क्योंकि ये हमारी क्रुएलिटी है कि एक टाइगर को हम एक केज में बंद कर देते हैं जो कि जंगलों में रहना पसंद करता हो। इस पोएम में जो टाइगर है वो सोच ये रहा है कि अगर वो जंगल में होता तो झाड़ियों के पीछे छिप के वो धीरे-धीरे वाटर बॉडीज के तरफ आगे बढ़ता और वहां पे जो उसके शिकार होते जब पानी पीने आते हैं तो उन लोगों पे वो अटैक करके उन लोगों को मार देता। पोएट पूरे जनमानस को बताना चाहते हैं कि टाइगर को फॉरेस्ट में रहना चाहिए, ना कि किसी बंद पिंजरे में। इमेजिन करिए कि अगर आपको एक रूम में हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए और आपके पास कोई भी सिस्टम ना हो, जैसे mobile phone, laptop, computer, anything, क्या आप सर्वाइव कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं। इस जानवर को अपने लाइफ से रिलेट करके देखिए कि अगर इस तरीके से हम सभी को एक कमरे में कैद कर दिया जाए और कहा जाए कि हमें निकलना नहीं है तो हमारी स्थिति कितनी दयनीय हो जाएगी। आगे जो पोएट है वो कहते हैं कि जो टाइगर है अगर वो जंगल में होता तो उस जंगल के आसपास जो विलेज होते उसमें वो जाता और लोगों को टेरराइज करता, उन सभी विलेजर्स को वो अपना शार्प टीथ दिखाता, अपने पंजों को दिखाता और, और गुस्सा होकर बहुत दहाड़ता। जो पोएट हैं वो बहुत ज्यादा दुखित हैं उस टाइगर की कंडीशन को देख के जो कि कंक्रीट सेल के अंदर बंद है। जो टाइगर है वो चाह के भी उस कंक्रीट सेल से बाहर नहीं निकल सकता क्योंकि वहां पे स्ट्रॉन्ग बार्स फिक्स किए होते हैं और उस बार के पीछे उसको लॉक कर दिया गया होता है। लोग आते हैं, उसे देखते हैं, लेकिन किसी प्रकार का कोई इंटरेस्ट टाइगर के अंदर नहीं रहता है उन विजिटर्स को लेके, और जब तक मन करता था तब तक वो उस पिंजरे के अंदर ही टहला करता था। इस कविता के माध्यम से जो पोएट हैं वो सबको रियलाइज कराना चाहते हैं कि जो टाइगर उस केज में बैठा हुआ है, जो उदास है, जो रेस्टलेस है, किसी प्रकार का कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, ना ही जो कार उस जू के आसपास से गुजर रही हैं, जो जू के अथॉरिटीज हैं उनकी जो कार पेट्रोलिंग पे है, उसके आवाज से भी इसको किसी प्रकार का कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाई दे रहा है। वो चुपचाप ऊपर की तरफ जो शाइनिंग स्टार्स हैं आकाश में उसको अपने आंखों से देख रहा होता है। यहाँ पे जो पोएट है वो मोरल इशू रेज किए हुए हैं कि अगर जानवरों के पास हक होता तो वो ऐसे क्रूएल इंसान के विरुद्ध बहुत तगड़ा केस करते कि जो जानवर फॉरेस्ट में रहना चाहिए, आखिर में वो क्यों जू में है या आखिर में वो क्यों किसी पिंजड़े में बंद है। और यहाँ पे आपका ये पोयम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.